नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम mantosh है और आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों ये जो वीडियो है उत्तराखंड रामनगर की है। तो आप देख सकते हो हम घर का लोड चेक कर रहे हैं कि घर में कितने एम्पेयर का लोड चल रहा है। तो घर का जो लोड होता है, लोड के हिसाब से ही सोलर सिस्टम लगता है। तो अभी देख सकते हो मैं एम्पेयर चेक कर रहा हूँ। यहाँ पे पहले से ही सिस्टम को खरीद लिया गया है लोड के हिसाब से। फिर मैं आपको चेक करके दिखा रहा हूँ घर का जो लोड है वो कुछ इस तरीके से चेक करते हैं घर में कितने एम्पेयर का लोड चल रहा है। देख सकते हो यहाँ पे तो घर का जो जितना भी फ़ैन है, पंखे हैं, फ्रिज है, सारा कुछ चलने के बाद 16 पॉइंट कुछ एम्पेयर का लोड चल रहा है। और मीटर देखिए किस तरीके से ये चल रहा है। तो यहाँ पे जो है पूरे घर के लिए एक सोलर सिस्टम लगाया जा रहा है। और यहाँ पे अभी एसी नहीं है, फ्रिज दो दो हैं। और आप देख सकते हो हम आगे हैं छत के ऊपर। तो यहाँ पे लूम सोलर के सार्क पैनल है चार, तो चार सोलर पैनल हैं। और उसका जो है यहाँ पे आप देख सकते हो स्टैंड है। तो कुछ लोगों का प्लान ये होता है कि हम पहले छोटा सिस्टम लगाएं और बाद में उसको बड़ा करें, तो बड़ा मतलब पाँच किलो वाट तक। तो कौन सा सिस्टम बेस्ट है इस वीडियो को देखकर आपको पता चलेगा। तो हम सबसे पहले स्टैंड को ओपन कर लेते हैं। जितना भी स्टैंड है सबको हमने टेप छुड़ा लिए हैं और छुड़ाने के बाद यहाँ पे हम स्टैंड को असेंबल करेंगे। तो यहाँ पे जो दोस्तों है ये देख सकते हो नट बोल्ट है जो कि इसमें यूज़ होंगे। और ये सारा जो प्रोडक्ट है वो लूम सोलर की website से ख़रीदा गया है। अगर आपको website से कोई भी सोलर सिस्टम का प्रोडक्ट ख़रीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में website का मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से ख़रीद सकते हो। तो आप देख सकते हो हम काम को, अ, टाइम से पहले करने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा टाइम ना लगे, कम से कम टाइम में हमारा काम हो। तो देखिए हम मशीन का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हम स्टैंड को असेंबल कर रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो inverter लगेगा वो लगेगा पाँच किलो वाट का, और जो battery है वो भी पाँच किलो वाट की लगेगी, मगर जो पैनल है वो लग रहा है दो किलो वाट। तो यहाँ पे हमारा जो स्टैंड है वो फिट हो चुका है, कुछ परसेंट असेंबल हुआ है, अभी पूरा फिट नहीं हुआ है। हमने लेग को, पर्लिन को, ये सबको लगा दिया है, राफ्टर अभी फिट करना बाकी है। तो इनके जो नट बोल्ट हैं उनको हम अभी टाइट करेंगे। तो कुछ इस तरीके से टाइट करेंगे मशीन की मदद से, क्योंकि मशीन से हमारा बहुत ज़्यादा टाइम बचता है और यही टाइम जो है हमारे आगे पैसा कमाने के काम में आता है। तो टाइम इज़ मनी। तो उसी के हिसाब से हम फटाफट मशीन की मदद से इन सबको टाइट कर रहे हैं। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों अच्छी तरीके से मशीन से टाइट हो रहा है। तो ये है बेस प्लेट, जॉइंडर प्लेट थी दोस्तों, बेस प्लेट है नीचे। तो ये हमारा जो है अब हम इसको फिट कर रहे हैं।
परलीन के साथ। तो परलीन और वो सब हम फिट करेंगे। पहले हमने अभी ये टाइट नहीं किए थे लेग, उसको भी टाइट कर लिया। तो अब हम परलीन को भी जोड़ेंगे राफ्टर के साथ, लेग के साथ। तो देखिए यहाँ पे हमारा दो पैनल का स्टैंड बन चुका है और दो पैनल का स्टैंड और हम बना रहे हैं। तो यहाँ पे टोटल चार पैनल हैं जो कि बाईफेशियल है और हाई राइज स्टैंड है जो कि यहाँ पे लगेगा। तो यहाँ पे चार पैनल पे पाँच किलो वाट का सोलर सिस्टम किस तरीके से लगाएंगे, कैसे वायरिंग होगी, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, शाम हो गई थी, अगले दिन हम फिर मॉर्निंग में आए हैं और इसको हमने सारा जो भी स्टैंड था उसको हमने ऊपर चढ़ा लिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे स्टैंड ऊपर चढ़ा लिया है और हमारे दोनों स्टैंड जो हैं, चार पैनल के स्टैंड हमने उसको लगा दिया है। बीच में पानी का टैंक आ रहा था तो उसको बीच में छोड़ दिया गया है, उतनी जगह छोड़ के हमने पैनल को लगाया। और तो देख सकते हो दोस्तों जो रामनगर है, रामनगर का जो व्यू है आप देखिए, ऊपर की तरफ पहाड़ है, नीचे थोड़ा सा मैदानी इलाका है जहाँ पे बसा हुआ है। और अभी जी ट्वेंटी की बैठक हुई थी कुछ दिन पहले। तो आप ये देख सकते हो दोस्तों, हमारा जो स्टैंड है, स्टैंड में हम फास्टनर लगा दिए गए और लगाने के बाद ये हमारा जो सोलर सिस्टम है उसका जो स्टैंड है वो फिट हो चुका है कुछ परसेंट तक। इसी तरीके से आगे वाला जो दो पैनल का है उसको भी हम लगा रहे हैं। और अब बारी आती है दोस्तों इसके ऊपर पैनल चढ़ाने की। तो हमारे स्टैंड चार पैनल लग के तैयार हो गया है और अब हम इसके ऊपर चढ़ाएंगे पैनल। तो पैनल हम बॉक्स से निकाल लेते हैं। तो बॉक्स से निकालने का जो तरीका है कुछ इस तरीके से हम पैनल को निकाल लेते हैं और इसको हम सीधा छत के ऊपर ही चढ़ाएंगे। तो हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से पैनल को लगा रहे हैं। तो हमारे चार के चार सोलर पैनल लग गए हैं, यानी कि दो किलो वाट पैनल जो है वो हमने इस पर लगा दिया और दो किलो वाट पैनल लगाया है और दो किलो वाट के पैनल के ऊपर हम चलाएंगे पाँच किलो वाट का inverter. और ये देखिए बाहर की तरफ जहाँ पे हमारी अर्थिंग होनी है, हमने बाकी टीम को नीचे ले आए और ये आरसीसी हो रखा है, तो वहाँ पे हम अर्थिंग के लिए खड्डा खोद देंगे बोकी से, जिसमें हम रॉड डालेंगे। तो और देखिए जहाँ पे हमारा सिस्टम लगेगा उसके लिए प्लाई बोर्ड भी आ गया है कि वॉल में जो सीलन है वो इसके ऊपर ना आए, तो हम इसी के ऊपर inverter और battery लगाएंगे। तो आप ये देख सकते हो दोस्तों, हमारा पाँच किलो वाट का inverter आ गया है, ये उसकी ऐसी सीरीज़ आ गया है जो कि सब रूम के अंदर रखा हुआ है।
और बाकी क्या क्या सामान है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो लग रहा है वो Lithium battery लगेगा। ये देख सकते हो दोस्तों पाँच किलो वाट की बैटरी है। और ये रहा हमारा inverter. तो यहाँ पे जो है inverter भी पाँच किलो वाट का है, जो कि cellcronic का है। फैलकॉन 5.5 के डब्ल्यू का inverter है, 48 वोल्ट में, जो कि cellcronic का है। और इसमें डेढ़ टन का एसी बड़े ही आराम से चल जाता है, लोड इसमें आराम से चल जाएगा। और इस inverter के साथ नौ inverter को हम पैरेलल कर सकते हैं, नौ inverter इसके साथ पैरेलल हो जाते हैं। तो ये जो inverter है आप देख सकते हो, जो inverter है हाइब्रिड inverter है, जो कि हमने इस बॉक्स से बाहर निकाल लिया। और निकालने के बाद इसके अंदर निकली है एल की, इसको एल की भी बोलते हैं, और cellcronic का है, फाइव जी प्लस करके इसका नाम है। और ये देखिए इसके साथ जो है वायरिंग पहले से करके दिया गया है। इसके पीछे रीज़न ये है कि अगर कोई भी नया टेक्नीशियन है या सोलर इंस्टॉलर है तो बड़े ही आराम से प्लग को लगा के इस सिस्टम को चालू कर दे। तो उन लोगों के लिए देख सकते हो प्लग के साथ दिया है, प्लस वायर को लगा के भेजा गया है। और ये देखिए ये है प्लग जिसमें कि इनपुट आउटपुट सारा कुछ, और ये सोलर की वायर लगाने के लिए एम सी फोर कनेक्टर है। तो ये सारा कुछ इसके अंदर दिया गया है। मगर हम जो है यहाँ पे इसको लगाएंगे प्रॉपर तरीके से, क्योंकि ये उन लोगों के लिए दिया है बड़े ही ईजी तरीके से। और ये देखिए ये फ़िल्टर लगा हुआ है एयर को निकालने के लिए। और ये देख सकते हो यहाँ पे इसका hybrid on grid hybrid solar inverter है ये 5.5 के डब्ल्यू का। और ये देखिए इसके फीचर्स देखिए, यहाँ पे हम इसमें जो पैनल लगा सकते हैं और समथिंग 6000 वाट तक पैनल लगा सकते हैं। और 120 से 450 BOC पे चलता है, यानी कि 120 वोल्ट से लेकर 450 पे चलता है। और ये बाकी की ऐसी सीरीज ऐसी सीरीज निकली है जो कि cellcronic कंपनी के द्वारा दिया गया है। इसमें देखिए सोलर का है, inverter का है, एसी इनपुट का है और एसपीडीबी। और ये भी एक प्लग दिया गया है कि बड़े ही आराम से कोई भी एक नया टेक्नीशियन या इंस्टॉलर लगा सके। और ये कुछ इसके अंदर निकली है वायर हैं जिनको हम बैटरी को पैरेलल करने के लिए, मगर यहाँ पे जो है दोस्तों Lithium battery लग रही है, कोई भी लेड एसिड battery नहीं लग रही है, तो यहाँ पे उन वायरों का यूज़ नहीं होगा। तो जो पाँच किलो वाट का जो inverter है उसको ओपन करते हैं। और यहाँ पे होगा क्या कि दोस्तों ये जो inverter है वो हाइब्रिड inverter है और इसके देख सकते हो कनेक्शन कुछ इस तरीके से है। ये बिना नेट मीटर के भी चलता है और नेट मीटर के साथ भी चलता है। इसके अंदर सीटी लगा के जीरो एक्सपोर्ट करने का भी इसमें फीचर्स है। छः किलो वाट तक सोलर पैनल आराम से लगा सकते हैं।
और नॉर्मल इसके साथ, यानी कि जो घर में जो अभी मैंने स्टार्टिंग में एम्पियर जो चेक किया था 16 एम्पियर, मगर ये जो inverter है वो 24 एम्पियर तक आराम से लोड को उठा सकता है। तो inverter की बात करूँ तो inverter काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों ये जो inverter है इसको हम लगा लेते हैं वॉल पे, और लगाने का जो तरीका है वो कुछ इस तरीके से। तो आप देखिए हमने inverter के ऊपर जो है वाटर लेवल लगाया है, जिससे कि हमको पता चलता है कि inverter हमारा कहीं तिरछा तो नहीं लग रहा है। तो उसको लगाने के बाद ये जहाँ पे हमारे फास्टनर लगने वहाँ पे मार्किंग किया, होल किया, और उसके बाद एट एम एम के हम फास्टनर को लगा रहे हैं। और ये जो फास्टनर है मार्केट से ख़रीदा गया है दोस्तों, जो कि inverter के साथ नहीं निकला था। तो हम यहाँ पे एट एम एम के फास्टनर का यूज़ कर रहे हैं और जिसकी मदद से हम inverter को लगाएंगे। तो inverter कुछ इस तरीके से हम लगाएंगे। inverter थोड़ा सा वेट में है तो सपोर्ट देना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों inverter को हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे गोटी की मदद से। तो हमारा जो inverter है दोस्तों वो लग चुका है। अगर आपको cellcronic का कोई भी प्रोडक्ट खरीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं website का लिंक दे दूंगा cellcronic की। आप वहां जाके inverter से लेके battery तक जो भी उनकी website पे मिलता है सारा कुछ आप खरीद सकते हो। और अधिक जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उनका सर्विस नंबर भी दे दूंगा, आप उन लोगों से डायरेक्टली संपर्क कर सकते हो। तो हमारा जो पाँच किलो वाट का cellcronic का inverter है वो लग चुका है। अब बारी आती है इसमें battery लगाने की, जो कि 48 वोल्ट की battery है। और ये आप देख सकते हो battery भी cellcronic की है और इस battery का जो नाम है पावर वॉल 2.0, जो कि अभी कंपनी ने लॉन्च किया है कुछ दिन पहले। दोस्तों ये जो battery है वो है 48 वोल्ट की Lithium battery और पावर वॉल 2.0 इसका नेम है। और ये देख सकते हो दोस्तों, बात करूँ इस battery के लाइफ साइकिल की, तो इस battery के जो लाइफ साइकिल है वो पैंतालीस सौ प्लस एट्टी परसेंट डी के साथ इसके लाइफ साइकिल है। और इसके अंदर जो लगा है वो एडवांस एलसीडी स्क्रीन लगा हुआ है और इस स्क्रीन के अंदर इसके अंदर जो भी प्रोग्रामिंग चल रही हो बड़े ही आराम से इसके स्क्रीन पे आप देख सकते हो। और इस battery के अंदर यानी कि ये जो battery है, इस battery के अंदर जो सेफ्टी पॉइंट है, यानी कि जो इसके अंदर बीएमएस लगा होता है वो 125 एम्पीयर का बीएमएस लगा हुआ है, जो कि इसको सपोर्ट करता है, सेफ रखता है किसी भी फॉल्ट से बचाने के लिए, तो काफ़ी अच्छा है। और बात करूं इस battery के साथ आप कितने और battery को पैरेलल कर सकते हो, तो आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे कनेक्टर दिए हुए हैं, दो प्लस और दो माइनस के। तो एक एक तो हमारा यूज़ होगा, यानी कि दो पॉइंट यूज़ होंगे और दो खाली होंगे, जो कि आपस में पैरेलल किया जाता है। और इसमें देखिए battery ऐड करने का ऑप्शन है। और ये जो battery है ये inverter के साथ बड़े ही आराम से कम्युनिकेट हो जाती है। तो ये भी हम दिखाएंगे किस तरीके से कम्युनिकेट करेगा। और आप देख सकते हो दोस्तों ये इसका एमसीबी है 125 एम्पियर का और ये लगा हुआ है टेक्निकल स्टिकर। तो टेक्निकल स्टिकर देख सकते हो यहाँ पे इसका नाम है और बहुत कुछ है। हंड्रेड एच की ये बैटरी है और इसका जो चार्जिंग और डिस्चार्जिंग जो है वो मैं आपको बताता हूँ। वन सी चार्ज है and one point two five C discharge है, तो काफ़ी बढ़िया है। और भी काफ़ी बैटरीज हैं जो cellcronic कंपनी के पास है। और ये है इसके फास्टनर जो इसको लगाने के लिए निकले हैं। ये मेरे हाथ में आप देख रहे हो, इसको स्टैंड बोलते हैं जो कि ये लगाएंगे। और ये है इसका बटन ऑन ऑफ करने के लिए। तो हम क्या करते हैं, इस बैटरी को लगाएंगे वॉल पे। तो मगर एक चीज़ और बताता हूँ, इस बैटरी के साथ आप जो पैरेलल कर सकते हो वो बत्तीस बैटरी को पैरेलल कर सकते हो। और ये जो बैटरी है cellcronic की, इसकी जो वारंटी है वो पाँच साल की वारंटी है। और किसी भी बाहर के इम्पोर्टेड inverter के साथ ये बड़े ही आराम से कम्युनिकेट हो जाता है। तो इसका जो स्टैंड है वो कुछ इस तरीके से है, आ, फिट होता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से फिट होता है। ये नीचे की तरफ हमको लगाना पड़ेगा, ऊपर की तरफ अभी थोड़ा सा उल्टा है क्योंकि हम भी चेक कर रहे हैं कि ये किस तरीके से लगेगा। तो कुछ इस तरीके से स्टैंड लगेगा और वो स्टैंड लगेगा यहाँ पे सामने की तरफ। तो हमने यहाँ पे चेक कर लिया, पहले मेजरमेंट कर लेते हैं और करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा जगह भी हम छोड़ेंगे क्योंकि बीच में हमने कुछ बॉक्सेस लगाना है। तो ये देखिए जो उसका स्टैंड है उसको अच्छी तरीके से लगाना है क्योंकि 50 केजी के आसपास बैटरी का वजन है। तो उसको रोकने के लिए यहाँ पे फास्टनर जो है जो मैंने आपको दिखाए थे उन फास्टनर का यूज़ नहीं करूँगा, ये बाहर के फास्टनर हैं। तो हम जो यूज़ करेंगे जो हमारे इंडियन फास्टनर होते हैं उसका। तो ये देखिए यहाँ पे इसको एम टेन फास्टनर बोलते हैं। आपने देखा होगा स्टैंड के लेग में भी हम यही फास्टनर लगाते हैं, तो काफ़ी अच्छे फास्टनर होते हैं। तो हम इन्हीं फास्टनर का यूज़ करेंगे। टोटल छः फास्टनर हम इसमें लगाएंगे। तो हम जल्दी जल्दी ये जो फास्टनर है वो स्टैंड के साथ लगा लेते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमने स्टैंड में ही फिट कर लिया फास्टनर को कि एक बार ठोके और टाइट करना, नहीं तो हमको डबल काम करना पड़ता। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हम हथौड़े की मदद से फास्टनर को लगा लेते हैं। तो हमने फास्टनर को लगा लिया और जो स्टैंड है उस पर लटक के देख लिया है, कहीं नहीं जा रहा है। तो हमारी जो बैटरी है बड़े ही आराम से इसके ऊपर रुक जाएगी। नहीं तो कई जगह पे क्या होता है दोस्तों, फास्टनर की वजह से ही बैटरी नीचे गिरती है। तो फास्टनर मजबूत होने चाहिए, अच्छा टेक्नीशियन उसको लगाए तो कहीं ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं आता है। तो देखिए यहाँ पे बैटरी को लगाया जा रहा है और बैटरी थोड़ी वेट में है तो मैं भी हाथ लगा देता हूँ। तो हमारी जो दोस्तों बैटरी है 48 वोल्ट की 100 एच की पावर वॉल 2.0 वो लग चुकी है और हमारा जो inverter है वो भी लग गया है। और जो कस्टमर हैं उनको मैं थोड़ा सा समझाऊंगा कि इस battery को ऊपर की तरफ ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। वैसे तो वज़न है 50 के जी के आसपास, तो हर कोई ऊपर की तरफ नहीं कर सकता, तो मैं कस्टमर को बता देता हूँ कि इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो ये देख सकते हो इन्हीं के यहाँ पे सिस्टम लग रहा है। तो यहाँ पे हमारी जो पावर वॉल है 2.0 वो लग गया है और inverter लग गया है 5 किलो वाट का। तो अब बाकी इसकी वायरिंग है वो भी हम देखेंगे किस तरीके से वायरिंग होगी। और battery जो है दोस्तों, एक battery जो है छः जो battery होती है ना, एसिड battery के बराबर एक battery है। कंपनी का कहना यह है कि ये हमारी एक battery जो है वो छः battery के बराबर है, जो एसिड वाली battery होती है डेढ़ सौ एम्पेयर की। तो ये कंपनी का कहना है। बाकी जो है हमारा inverter लग गया और हमारी battery लग गई। और अब जो है इसके अंदर जो कंपनी ने भेजा था, ये देख सकते हो ए सी डी बी बॉक्स और D C D B box inbuilt है इसके अंदर और एक ही एस पी डी है। तो हम इसको लगा लेंगे, मगर इसके अंदर से पहले ही वायरिंग है तो हम उन सभी वायर को निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे अगर मैं इन सभी वायरों को लगाता हूँ, वायर क्योंकि छोटी-छोटी हैं तो उल्टा सीधा वायरिंग होगा, गंदा दिखेगा। हम एकदम फिनिशिंग के साथ काम करेंगे, जिस तरीके से हम लोग करते हैं वैसे ही अच्छा काम करेंगे। तो केबल ट्रे का हम यूज़ करेंगे और जितनी भी एक्स वायरिंग की है inverter में A C D B, D C D B box के अंदर, उन सभी वायरों को हम निकाल लेंगे। तो हमारी केबल ट्रे दोस्तों लग गई है और यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम केबल ट्रे लगाएंगे। तो हमारी जो दोस्तों केबल ट्रे है वो लग चुकी है और लगने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमारे inverter में जो वायरिंग हो रखी है उन सभी वायरों को हम निकालेंगे। तो देखिए उनको हम बाद में निकालेंगे। हम आते हैं पहले छत के ऊपर जो हमारे पैनल लगे हुए हैं, चार पैनल। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, चार के चार पैनल को करेंगे सीरीज। तो ये देख सकते हो दोस्तों, चार पैनल को सीरीज कर रहे हैं। तो इन दोनों को हमने आपस में सीरीज कर लिया है। तो एक पैनल का जो बीओसी है वो उनचास पॉइंट कुछ है, मगर 45 से लेकर सैंतालीस तक तो आता है। तो 45 के एवरेज लेके हम चल रहे हैं। वो उनचास जो होता है वो हाईएस्ट होता है, तो हाईएस्ट को नहीं, हम 45 से सैंतालीस वोल्ट को लेके चल रहे हैं। तो दो और दो चार पैनल है, चारों पैनल को हम करेंगे सीरीज। तो आप देख सकते हो अलग-अलग है, तो अभी हमको सीरीज करने के लिए अलग से वायर को डालना पड़ेगा। ये देखिए अब मैं बना लेता हूँ एम सी फोर कनेक्टर, जो कि यहाँ पे सिक्स एम एम की वायर का यूज़ किया जा रहा है। वैसे four square M M wire भी यहाँ पे चलेगी। तो यहाँ पे कस्टमर की चॉइस थी सिक्स एम एम, तो बढ़िया है, जितना हैवी वायर होता है तो अच्छा होता है। तो यहाँ पे देखिए हम एम सी फोर कनेक्टर लगा रहे हैं और ये देखिए यहाँ से हम लेके जाएंगे ये वायर को दूसरे स्टैंड के पास। और अभी सीरीज करने के लिए पैरेलल अभी यहाँ कुछ नहीं हो रहा है, सीरीज ही जाएगी चार पैनल की। तो यहाँ पे देखिए चारों पैनल को हम सीरीज करते हुए और जो हमारा प्लस का और माइनस की जो वायर है वो भी हमारा जाएगा नीचे की तरफ। तो हम क्या करते हैं, जल्दी जल्दी इसकी कर लेते हैं वायरिंग। और दोस्तों वायरिंग करने के टाइम पे देखिए कुछ इस तरीके से जो सन है वो डूबने को आया है, कुछ समय बाद डूब चुका है। तो यहाँ पे दोस्तों शाम हो चुकी है, हमारा जो वायरिंग का काम है चारों पैनल को हमने सीरीज कर लिया और एक वायर अर्थिंग के लिए छोड़ दी है जो कि स्टैंड की अर्थिंग है। और ये देखिए सारी वायरें जो है हमारी यहाँ पे टोटल हमारी यहाँ पे तीन वायर होंगी, एक अर्थिंग की और एक प्लस की, एक माइनस की, क्योंकि चार पैनल का जो सीरीज है वो है। तो इन वायरों को हम पाइपिंग के थ्रू करेंगे नीचे मॉर्निंग में। तो अगले दिन हम मॉर्निंग में आ गए हैं और यहाँ पे देखिए अर्थिंग के तीन खड्डे हो चुके हैं। और यहाँ पे क्या है दोस्तों, पहाड़ है तो यहाँ पे नीचे पत्थर वत्थर बहुत आ रहे थे। तो यहाँ पे हम रॉड डालेंगे एक एक मीटर की, तो एक एक मीटर की रॉड डालेंगे। अर्थिंग ये भी प्रॉपर काम करता है। और ये देखिए पानी और ये केमिकल का यूज़ करेंगे। तो हमारा जो यहाँ पे जो वायरिंग का काम है वो इसके बाद में करेंगे। तो पहले आप देख लीजिए अर्थिंग किस तरीके से की जा रही है। अर्थिंग तो आपने हमारी काफ़ी सारी वीडियो में देखा होगा कि किस तरीके से करते हैं अर्थिंग। तो यहाँ पे हम केमिकल डाल लेंगे, कुछ सूखा डालेंगे, कुछ हम गीला डाल लेंगे, यानी कि जितना ज़्यादा हो सके उतना केमिकल हम इसमें डाल लेंगे। तो देख सकते हो पानी भी डाल लें। तो हम इसी तरीके से तीन की तीन जो हमारी अर्थिंग है उनको यूज़ करेंगे। और तीन अर्थिंग हमने किस लिए की है, क्योंकि एक सेपरेट अर्थिंग रहेगा हमारा लाइटिंग अरेस्टर का और बाकी एक रहेगा हमारा A C D B, D C D B inverter का और एक सेपरेट रहेगा हमारा बैटरी का। तो ये सेपरेट सेपरेट हम अर्थिंग को डालेंगे और सेपरेट वायर भी डाल सकते हैं। तो हमारी तीन की तीन अर्थिंग हो गई है। और देखिए ऊपर जो मोमटी है उसके ऊपर हमारा लगा हुआ है सोलर पैनल। तो हम आगे हैं मोमटी के ऊपर। जो हमने रात में काम छोड़ा हुआ था उस काम को कंप्लीट कर लेते हैं, पाइपिंग कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारी जो पाइपिंग है वो हो चुकी है और थोड़ी बहुत अभी पाइपिंग बाकी है। तो हमने जो चार पैनल की जो सीरीज़ बनाई थी मैं आपको वो सीरीज़ दिखाता हूँ। और उस सीरीज़ का जो वोल्टेज है, यानी कि चार पैनल का जो वोल्टेज है वो कितना आ रहा है मैं आपको बताता हूँ। क्योंकि जो हमारा inverter है सोलर पैनल का 120 वोल्ट से लेकर 450 वोल्ट तक सपोर्ट करता है। तो चार पैनल का जो सीरीज है उसका कितना वोल्टेज आएगा वो यहाँ पे आप देखिए। तो हम चार पैनल का वोल्टेज चेक कर रहे हैं क्लैम्प मीटर की मदद से। तो मैंने वोल्टेज पे सेट कर लिया है दोस्तों यहाँ पे, ये देखिए। तो यहाँ पे एक सौ पिचासी नाइन आ रहा है, तो 120 तक सपोर्ट करता है। तो ये वोल्टेज पे आराम से 5 किलो वाट का जो cellcronic का inverter है फैल्कॉन 5.5 के डब्ल्यू बड़े ही आराम से चल जाएगा। तो फ्यूचर में अगर इनको बढ़ाना है तब भी ये आप बढ़ा सकते हैं, 5-6 किलो वाट तक इस पे पैनल लगा सकते हैं इस फैल्कॉन 5 किलो वाट inverter पे। 5.5 किलो वाट inverter है दोस्तों वो। तो यहाँ पे देखिए आपने देख लिया हमारी वोल्टेज प्रॉपर आ रही है और प्रॉपर वायरिंग करके, वायरिंग और पाइपिंग करके नीचे तक ले आए हैं। और वो सब जो वायरिंग है वो हमारी अभी बाहर है, वो अंदर की जाएगी, मगर वो हमारे जो टीम के मेंबर है वो काम कर रहे हैं। तो हम क्या कर लेते हैं, इसके अंदर जो A C D B, D C D B जो बॉक्स मिक्स करके भेजा गया है, इसकी जो वायरिंग है उसको हम खोल लेते हैं, क्योंकि वायर बहुत छोटी-छोटी है, इनका तो कोई यूज़ नहीं है। हम वायरिंग करेंगे प्रॉपर तरीके से। ये क्यों लगाया गया उस चीज़ को मैंने आपको बता दिया है। और ये देखिए इसको मैंने निकाल लिया है एक कनेक्टर को। ये कनेक्टर जो है कस्टमर कहीं और यूज़ कर सकते हैं। तो ये कनेक्टर निकाल लिया और ये एम सी फोर कनेक्टर है, इसको भी हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए एम सी फोर कनेक्टर और यहाँ पे भी जो एम सी फोर कनेक्टर लगा है इसको भी निकाल लेते हैं। यानी कि इसकी जो वायरिंग है दोस्तों उन सभी वायर को हम निकाल लेंगे और यहाँ पे जो हम वायरिंग करेंगे अपने हिसाब से, यानी कि हिसाब क्या है, जिस तरीके से वैसे ही होगा मगर फिनिशिंग के साथ होगा। तो यहाँ पे अर्थिंग का है, इनपुट आउटपुट का है, इन सभी को हम निकाल लेते हैं। और इसमें जो वायर का यूज़ किया गया है फोर स्क्वायर एम एम वायर का यूज़ किया गया है यहाँ पे। तो हम यहाँ भी फोर या सिक्स का जो मिलेगा उसको हम यहाँ पे लगाएंगे, मगर कम, अ, कमज़ोर वायर ढाई का नहीं चलेगा, फोर या सिक्स का ही चलेगा। तो ये देखिए जो हमारी, अ, सोलर पैनल की वायर है और अर्थिंग की वायर है, उन सभी को हम अंदर ले रहे हैं, क्योंकि अर्थिंग भी हमने कर दी, उसके लिए भी वायर को डाल दिया गया है। तो ये देखिए हमारा जहाँ पे inverter battery है वहाँ तक हमारी सोलर पैनल की वायर आ रही है और अर्थिंग की वायर आ रही है। तो देख सकते हो यहाँ पे दोस्तों हमारी सोलर पैनल की वायर आ गई है और दो अर्थिंग की वायर आई है और सोलर पैनल की वायर आई है। तो इसको हमने केबल ट्रे के अंदर ले लिया और फिनिशिंग के साथ सेट कर दिया है। मीटर की वायर भी थोड़ा सा इधर उधर फैला हुआ था, उसको भी सही कर दिया है। तो यहाँ पे देखिए तीनों अर्थिंग के अंदर हमने वायरों को लगा दिया गया है। ये, ये वाली जो अर्थिंग है ये एल ए के लिए सेपरेट हमने अर्थिंग दे दी है। और ये देखिए सबकी पाइपिंग हमने अलग-अलग कर दी और पाइपिंग के अंदर ही वायरिंग करनी चाहिए, वो सेफ रहती है। और ये देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से अंदर अंदर हमारी वायरें आ गई हैं। तो ये जो दो वायरें हैं दोस्तों, ये, ये है हमारी अर्थिंग की वायर। तो हम और ये जो दो वायरें हैं ये हमारी प्लस और माइनस की वायर है सोलर पैनल की। तो सबसे पहले हम लगा लेते हैं सोलर पैनल की वायर। तो सोलर पैनल की वायर जो है दोस्तों हम उसको लगा लेंगे डीसी एमसीबी में। तो थोड़ा सा जो वायर है वो एक्स्ट्रा करके हम लूप मारेंगे कि फ्यूचर में अगर सिस्टम को इधर उधर करना है या कोई प्रॉब्लम है तो वायर हमारी छोटी ना रहे, थोड़ा सा एक्स्ट्रा छोड़ना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए हम सोलर इनपुट में जो सोलर पैनल की वायर है उसको हम लगाते हुए और प्रॉपर लग की मदद से लगा रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे तो हमने यहाँ पे सोलर पैनल की वायरों को इस सोलर एमसीबी में लगा दिया। ये बत्तीस एम्पीयर की एमसीबी है और उस एमसीबी से हम सोलर इन्वर्टर में सोलर पैनल का करंट देंगे कुछ इस तरीके से, आप देखिए। और ये जो लीड है सभी लीडों में हम आ, लग का यूज़ करेंगे, जैसे पहले थी प्रॉपर लग के साथ वैसे हम भी लगा के देंगे। काम जो है पूरा प्रॉपर करेंगे फिनिशिंग के साथ। और अगर दोस्तों आप लोगों को कहीं पे सोलर सिस्टम लगवाना है तो आप हम लोगों से डायरेक्टली संपर्क कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर मिल जाएगा हम लोगों का, नहीं तो डिस्प्ले पे नंबर चल रहा है, आप हम लोगों से डायरेक्टली संपर्क कर सकते हो सोलर पैनल इंस्टॉलेशन कराने के लिए। किसी भी कंपनी का हो, किसी भी ब्रांड का हो, या पूरा कॉम्बो चाहिए तो वो भी हम आपको प्रोवाइड करा सकते हैं। तो ये देखिए हमारा जो सोलर पैनल का जो वोल्टेज है, यानी कि सोलर पैनल का जो बीओसी है वो कितना आ रहा है ऊपर से नीचे। हमने ऊपर चेक किया था, नीचे देख सकते हो एक सौ चौरासी आ रहा है। ठीक है, अभी धूप का भी थोड़ा सा है कि धूप अभी कम है, ये आराम से नब्बे तक जाएगा क्योंकि जिस हिसाब से बीओसी है। तो आप ये देखिए दोस्तों आ, बढ़ रहा है। और ये है हमारी अर्थिंग की वायर, तो हम एक को यूज़ कर लेंगे ए सी डी बी और इन्वर्टर के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे हम ए सी डी बी के साथ यूज़ कर रहे हैं और इसी ए सी डी बी के साथ हम इन्वर्टर की वायर को लगा देंगे, अर्थिंग की वायर को। तो अर्थिंग की वायर इन्वर्टर की लगा दी और एक हमारे पास वायर बची है जिसको हम सेफ रेट इस बैटरी को अर्थ दे देंगे। बॉडी अर्थ देना ज़रूरी है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे यहाँ पे लगाने की जगह है और एक जगह और भी है, तो हम वहाँ उसकी जगह पे दूसरी जगह लगा देंगे। यहाँ पे हमने लगा दिया है, तो ये बॉडी अर्थ हमने दे दिया है इस बैटरी को भी। तो हमारा इन्वर्टर भी सेफ, बैटरी भी सेफ और सोलर पैनल का जो स्टैंड है वो भी सेफ। तो हमारा सोलर पैनल का वायरिंग हो गया है। अब वायरिंग आती है बैटरी को जोड़ने की, तो ये प्लस है और ये माइनस है, तो बैटरी को इन्वर्टर के साथ हम जोड़ेंगे। तो ये देखिए पहले से ही कंपनी ने वायर लगा के दिया हुआ था 125 का, सॉरी 25 का है वो, 125 का नहीं है। तो 25 एम एम का वायर भेजा हुआ था लगा के, और ये देखिए हम यहाँ पे इसके साथ लगा देंगे और यहाँ पे अच्छी तरीके से हम टाइट कर देंगे।
इसमें पहले से ही लग लगा हुआ है तो इसमें लग लगाने की ज़रूरत नहीं है। और ध्यान रखना दोस्तों, जब भी आप इस तरीके से लगाओ तो बैटरी ऑफ होनी चाहिए, क्योंकि इसमें एमसीबी है। दोस्तों इसके अंदर जो डिज़ाइनिंग है, फैन लेस डिज़ाइनिंग है, यानी कि बिना फ़ैन के ही है और नेचुरल कूलिंग है इसके अंदर, तो काफ़ी अच्छा है। और देख सकते हो मैं अच्छी तरीके से बैटरी को टाइट कर रहा हूँ और एक एक कनेक्टर बचा है। ये एक एक कनेक्टर क्या है, बाकी की जो बैटरी हम लगाएंगे उसको पैरेलल करने के लिए, और बाकी की जो बैटरी हम बत्तीस बैटरी तक पैरेलल कर सकते हैं। तो अच्छे तरीके से टाइट कर लिया गया है और टाइट करने के बाद आप देखिए दोस्तों, दिखने में कुछ इस तरीके से लग रहा है। तो हम एक बार फिर चेक कर लेते हैं कि कोई लूजिंग तो नहीं है, और हमारी जो वायरिंग है वो हो चुकी है कुछ परसेंट तक। बाकी की जो वायरिंग है इनपुट और आउटपुट की हम उसकी वायरिंग करेंगे, वो भी वायरिंग हमने अभी करेंगे। अब क्या करना है, ये देखिए जो मैं वायर को लगा रहा हूँ ये inverter और बैटरी को कम्युनिकेट करने के लिए, यानी कि बैटरी के साथ हम इसको जोड़ेंगे। पहले मैंने inverter में लगा लिया है, ये कम्युनिकेशन वायर है जो आपस में कम्युनिकेट करता है ये बैटरी को inverter के साथ। आ, हर बैटरी हर inverter के साथ कम्युनिकेट नहीं करता है, तो यहाँ पे ये दोनों आपस में कम्युनिकेट करेंगे। ये काफ़ी अच्छा दिया है इस बैटरी के साथ फीचर्स। और ये देखिए हमने इस लीड को लगा दिया है और लगाने के बाद इनपुट आउटपुट की वायरिंग भी हमने प्रॉपर तरीके से ए सी डी बी बॉक्स में और D C D B box जो मिक्स भेजा है उसके अंदर हमने कर लिया, प्रॉपर तरीके से अर्थिंग हमने दे दिया है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे अलग से वायरिंग किया है, सभी हमने वायरिंग यहाँ पे कर ली। और यहाँ पे जो हमारी वायरिंग है वो प्रॉपर तरीके से हो चुकी है। देखिए अर्थिंग की दे दिया, इनपुट आउटपुट दे दिया, यहाँ पे सोलर पैनल की दे दिया, प्रॉपर हमने लॉक टाई लगा दी है, यहाँ भी लगा दी है। और हमारा जो सिस्टम है अब चालू करने जा रहे हैं। देखिए यहाँ पे हमने मीटर के साथ जोड़ दिया गया है। तो अब हम सिस्टम को करेंगे चालू। तो सिस्टम चालू करेंगे किस तरीके से, आप उसको बड़े ही ध्यान से देखिए। तो सिस्टम जब भी हम चालू करते हैं तो चालू करने से पहले सारी चीज़ों को चेक किया जाता है। तो यहाँ पे मैं चेक कर रहा हूँ इनपुट सप्लाई, तो यहाँ पे दो सौ छत्तीस वोल्ट इनपुट आ रहा है, यानी कि मीटर से जो करंट आ रहा है वो दो सौ छत्तीस वोल्ट आ रहा है। तो देखिए एसी इनपुट लिखा हुआ है उस पर। और उसके बाद में हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं सोलर पैनल का डीसी करंट, जो सोलर पैनल से जो आएगा वो एक सौ तिरासी वोल्टेज के आसपास आ रहा है, जो कि हमारा inverter के अंदर एक सौ तिरासी वोल्टेज के आसपास जाएगा। तो हमारा सोलर पैनल का भी चेक कर लिया है, तो हमने इनपुट भी चेक कर लिया, सोलर पैनल का भी चेक कर लिया। तो अब हम इसमें क्या करते हैं, केबल ट्रे को लगा लेते हैं। केबल ट्रे लगाने के बाद हम इसको सिस्टम को करेंगे अच्छी तरीके से चालू। तो ये केबल ट्रे लगा लेते हैं क्योंकि हमने वायरिंग को चेक कर लिया है, कितना वोल्टेज है, कितना दोनों का चेक करने के बाद केबल ट्रे हम लगा सकते हैं, क्योंकि वायर कोई भी हमारी लूजिंग नहीं है, सभी चीज़ों को हमने चेक कर लिया है। तो हमारा जो केबल ट्रे है दोस्तों, केबल ट्रे लगने के बाद तो बारी आती है सिस्टम को चालू करने की। तो ये देखिए हमारा जो Falcon six G plus cellcronic का inverter है, इसको हम करेंगे चालू। तो चालू करने का जो तरीका है वो कुछ इस तरीके से, तो हम पहले भगवान का नाम लेते हैं और फिर सिस्टम को करते हैं चालू। तो सबसे पहले हम बैटरी को चालू करेंगे। बैटरी को हमने ऑन कर दिया है जो कि टू पॉइंट ज़ीरो है पावर वॉल, और यहाँ देखिए नीचे इंडिकेशन है वो जल जाते हैं। अब हम यहाँ से ऑन करेंगे तब वो नीचे के इंडिकेशन जलेंगे और डिस्प्ले भी चालू हो जाएगी। देखिए यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले चालू हो गई है और इस डिस्प्ले के अंदर इस बैटरी की जितनी भी प्रोग्रामिंग है सारा कुछ यहाँ पे दिखाएगा। 51.2 कुछ दिखा रहा है, तो जितनी भी है सारा कुछ इस डिस्प्ले पे दिखा रहा है। सेटिंग भी यहीं से की जाएगी, डिस्प्ले पे जो भी बटन दिख रहे हैं वहीं से इसकी सेटिंग भी की जाएगी। तो हम बैटरी के वोल्टेज चेक कर रहे हैं कितना वोल्टेज आ रहा है। ये देखिए उनचास पॉइंट फाइव वन आ रहा है, ठीक है, क्योंकि बैटरी अभी फुल्ली चार्ज नहीं है। और हमारी बैटरी ऑन हो गई। बैटरी ऑन करने के बाद अब हम क्या कर रहे हैं, inverter को करते हैं चालू। तो देखिए हम भगवान का नाम लेते हैं और चालू करते हैं। ये ऑन हमने यहाँ से ये ऑन कर दिया। जो cellcronic का जो inverter है फैल्कॉन सिक्स जी प्लस वो ऑन हो चुका है। यहाँ पे देखिए इसका जो डिस्प्ले का इंटरफेस है वो कुछ इस तरीके का है। तो ये हमारा सिस्टम प्रॉपर तरीके से चालू हो गया है और अब हम इसका चेक कर लेते हैं जो आउटपुट है वो दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम आउटपुट चेक कर रहे हैं। तो ये हमारा यहाँ पे inverter आउटपुट भी दे रहा है 231 वोल्ट के आसपास एसी करंट आउटपुट दे रहा है, जिससे कि हमारा घर का लोड चलेगा। और यहाँ पे ये यहाँ पे आया है तो वहाँ से यहाँ inverter से गया हुआ है, वहाँ पे एक ब्रेकर लगा हुआ है ब्रेकर के पास, तो वहाँ पे भी 231 वोल्ट के आसपास आ रहा है। तो हम भगवान का नाम लेके चालू कर देते हैं इस एमसीबी को। तो घर की जितनी भी लाइटिंग है और फ़ैन है वो सब चलेंगे। तो यहाँ पे देखिए आगे हमारा ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स जो कि घर का है एमसीबी बॉक्स, उसमें भी आ रहा है, उसका भी हमने चेक कर लिया है। और दो एमसीबी बॉक्स है उनको भी हम चेक कर लेते हैं, एमसीबी को हम उठा देते हैं। तो ये देखिए पाँच किलो वाट का जो ये inverter है, इस inverter पे डेढ़ टन के दो एसी बड़े ही आराम से चल जाते हैं और साथ में घर का लोड भी चलता है। तो ये जो inverter है इसके साथ डेढ़ टन के दो एसी आप चला सकते हो। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों हमारा जो सोलर पैनल का है उसको हमने चालू नहीं किया है, तो सोलर पैनल की इनपुट को भी चालू कर देते हैं। और दोस्तों शाम हो चुकी है, तो यहाँ पे हमारा देखिए ये भी दिखा रहा है। तो सभी जो है हमारा प्रॉपर तरीके से पूरा सिस्टम चालू हो गया है। तो सोलर पैनल का हम वोल्टेज फिर चेक कर लेते हैं, एक सौ बयासी वोल्टेज के आसपास आ रहा है। तो बड़े ही आराम से ये inverter सोलर पैनल पे भी चल गया है। तो सिस्टम बड़े ही आराम से हमने लगाया है अच्छी तरीके से और ये सिस्टम अभी प्रॉपर तरीके से रनिंग कर रहा है। और अभी का इनका ये था कि कोई भी नया सिस्टम लगाता है दोस्तों तो सबसे पहले क्या करता है कि देखता है कि सोलर पैनल काम करता है नहीं करता है, छोटा सिस्टम लगाता है। तो उसी तरीके से इन्होंने दो किलो वाट का लगाया, प्लानिंग पाँच किलो वाट की की, तो प्रॉपर तरीके से सिस्टम चल रहा है। और हम लेते हैं कस्टमर का फीडबैक, क्योंकि हर जगह पे हम काम करते हैं, कोशिश करते हैं कि हर कस्टमर का फीडबैक हमको मिले। तो वीडियो अभी दोस्तों ख़त्म नहीं हुई है, अभी देख सकते हो हम घर का लोड चला रहे हैं। तो 12 एम्पियर तक हमने इस inverter पे लोड डाल दिया, यानी कि घर का जो लोड इस समय चल रहा है 12 एम्पियर के आसपास चल रहा है, 16 एम्पियर तक का लोड है। कुछ चीज़ें अभी बंद होगी तो वो भी अभी डाला जा रहा है। तो हम पूरे घर का लोड चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो लोड है वो दोस्तों क्या क्या है, जैसे कि ये फ्रिज है, फ्रिज को भी चालू कर दिया गया है, ऊपर भी एक फ्रिज है, ये देखिए चालू है फ्रिज, फ्रिज की कंडीशन एकदम सही है। और ये देखिए लाइटिंग अरेस्टर, इसको हम लगाएंगे ऊपर छत के ऊपर। तो घर का जो लोड है वो सारा लोड डाल के चेक किया जा रहा है कि क्या-क्या लोड चल रहा है, और हम कस्टमर का फीडबैक भी अभी लेंगे। तो ये जो हमारा पाँच किलो वाट का जो सोलर सिस्टम है cellcronic का, वो सक्सेसफुल लग गया है। अगर आपको कोई भी cellcronic का प्रोडक्ट ख़रीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनकी website का लिंक है, आप वहां जाकर ख़रीद सकते हो। तो आप ये देख सकते हो दोस्तों, पाँच किलो वाट का प्रॉपर तरीके से सिस्टम रन कर रहा है। और ये जो battery और inverter आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं बड़े ही अच्छे तरीके से। तो देखने में कुछ ऐसा है। और देखिए हमारा जो लाइटिंग अरेस्टर का जो काम रह गया था, लाइटिंग अरेस्टर हम यहाँ पे लगा लेंगे और इंसुलेटर लगाना ज़रूरी है। तो हमारा जो लाइटिंग अरेस्टर है वो लग चुका है। जैसा कि आपको पता है, जब भी हम कहीं पे सिस्टम लगाते हैं तो कोशिश करते हैं कि वहाँ पे कस्टमर का फीडबैक ज़रूर लें। तो सर पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम मोहम्मद दिलदार है। और
तो ओके, आ, ये जो सिस्टम है ये आपने क्यों लगवाया?
ये मेन पर्पस मेरा जो था inverter का पर्पस था कि मुझे जो लाइट चली जाती है तो लाइट हर वक्त रहे घर पर और सारा जितना भी ऑल चीज़ें हैं सारी चीज़ें चलती रहें उसमें, चाहे वॉशिंग मशीन हो कुछ हो।
और ये जो सिस्टम है, ऊपर जो आपने पैनल लगवाया है वो समथिंग दो किलो वाट के हैं, और ये जो battery और inverter है ये पाँच पाँच किलो वाट के, ऐसा क्यों लगवाया है सर?
दो किलो वाट।
वो थोड़ा सा अभी मैंने सोचा पहले इसको चेक कर लिया जाए कि क्या कितनी बिजली बनती है, क्या है।
ओके।
मेरा इरादा है कि आगे को और पैनल लगाने का। मैं पूरा जितना भी बारह पैनल का है सब लगाऊंगा सेटअप।
तो एक चीज़ और भी है सर, पाँच किलो वाट में ज़्यादातर लोग लेड एसिड बैटरी का यूज़ करते हैं, चार चार बैटरी लगाते हैं, आठ बैटरी लगाते हैं। आपने ये वाली बैटरी क्यों लगाई, इसके पीछे का रीज़न बताइए।
सबसे मेन रीज़न तो यह है कि जब दुनिया आगे की तरफ चल रही तो हम पीछे की तरफ क्यों रहें।
अच्छा, यानी कि जो फ्यूचर है वही चीज़ लगाने का है फ्यूचर के लिए।
फ्यूचर की।
तो ये जो बैटरी है आ, ये 48 वोल्ट है और 100 एच की है।
जी जी।
आ, ये ब्रांड कैसा है सर?
ये अभी तो पहली बार लगवा रहे हैं, लेकिन इसका जो रिव्यूज़ मिले बेहतर मिले, काफ़ी अच्छे मिले।
पहली बार लगवा रहे हैं। और ये जो inverter है आपने ये वाला सेलेक्ट क्यों किया सर?
ये हाइब्रिड inverter इसलिए कि ये मिक्सिंग करता है।
मिक्सिंग करता है, ठीक है, बढ़िया है। और अभी जो है इसके ऊपर आपके घर का लोड चल रहा है,
जी, पूरा लोड चल रहा है इस वक्त, सारा ऑल लोड।
आ, जैसे क्या क्या चीज़ें आप बताना चाहोगे?
मेरे बिजली गीज़र चल रहा है और सारी लाइटें, फ्रिज वगैरह।
फ्रिज कितने हैं?
दो फ्रिज हैं। फ्रिज जी।
दो फ्रिज है। अभी एसी नहीं है, यानी कि यहाँ पे 16 16 से 18 एम्पियर तक का लोड है जो चल रहा है। और ये जो inverter है ये समथिंग एक 20 से 21 एम्पियर लोड उठा लेता है। तो ये तो सब सिस्टम की बात रही। आ, सर हम लोगों का जो installation है आपको कैसा लगा?
installation बहुत बढ़िया लगा, काफ़ी नाम आपका सुना था और नाम की तरह ही आपने काम किया है।
यानी कि जैसा आपने सुना था वैसे ही आपको मिला ना?
जी।
ओके। आ, आप कुछ लोगों को सुझाव देना चाहोगे, सोलर सिस्टम लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए, उसके बारे में कुछ राय
आई थिंक मेरा तो कहना है कि लगाना चाहिए, क्योंकि ये हमारी ज़रूरत है।
जो होता है। और एक बार जो है यहाँ का जो एड्रेस है उसको बता दीजिए।
जी, ये रामनगर उत्तराखंड में है।
आसपास में कोई सिस्टम लगा है आपके?
आसपास में छोटा सिस्टम है, वो एक बैटरी वाला है, inverter, नॉर्मल inverter वाला, वैसे नहीं है, कोई सिस्टम नहीं है, नहीं।
नहीं है। तो इस समय आप इस सिस्टम से खुश हैं इस समय?
इस वक्त तो मैं खुश हूँ बिल्कुल।
हाँ, बाकी आ, कुछ समय के बाद अगर इधर का कोई साइड हुआ तो ज़रूर आएंगे, फीडबैक लेंगे कि किस तरीके का इनका सिस्टम चल रहा है। और thank you sir.
Welcome sir.
Okay, तो दोस्तों मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Okay, bye.